11 मई 1998 शाम 3 बच के 45 मिनट राजस्थान के पोखरण में सफल परमानु परीक्षन करके भारत दुनिया का छठा परमानु संपन्न देश बना लेकिन ये इतना आसान नहीं था क्योंकि कई बड़े देश नहीं चाहते थे कि भारत परमानु संपन्न देश बने जिसके लिए अमेरिका के Central Intelligence Agency यानी CIA की नजर भारत पर थी ततकालीन प्रधान मंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेई जी के नेतरित्व में डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम और डॉक्टर आर चिदंबरम की टीम ने भारतीय सेना की सहायता से इस परीक्षण को अंजाम दिया जिसकी भनक CIA तक को नहीं लगी 11 मई को तीन परमानु परीक्षण करने के बाद दुनिया भर के कई देशों ने भारत पे आर्थिक पाबंदियां लगा दी लेकिन दुनिया की नाराजगी के बावजूद 13 मई को दो और परमानु परीक्षण करके अटल बिहारी वाजपेई जी ने दुनिया को बता दिया कि हम जुकने वाले नहीं हैं